क्या हाल है आप सभी के? I am sure आप सबकी CUET की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही है। जैसे जैसे आपका CUET पास आता जा रहा है, बहुत बड़ी अपडेट्स आ रही हैं, आपका एग्जाम किस तरह कंडक्ट करवाया जाएगा। अभी लेटेस्ट अपडेट आई है कि एक दिन में एक स्टूडेंट के मैक्सिमम फोर पेपर्स हो सकते हैं CUET के। CUET 2022 की अगर बात करें तो बहुत बहुत बड़ा रिलीफ है सभी स्टूडेंट्स को। पिछली बार CUET एस्पिरेंट को 2022 की अगर हम बात करें, छह छह एग्जाम देने पड़ते थे एक दिन में। इस बार स्टूडेंट्स को रिलीफ दिया गया है। इस पूरे आर्टिकल को मैं एक बार पढ़ाता हूं, समझाता हूं। ये Hindustan Times के अंदर आर्टिकल आया है, आज ये आर्टिकल आया है। Authenticity इसकी लाजवाब है। क्यों? इसमें Director General of NTA ने कुछ यार अपने बयान दिए हैं, बताया किस प्रकार से आपका CUET होने वाला है। इस पर इसको एक बार पढ़ते हैं। CUET students will be given only four papers in a day. तो आपको ना चांस दिया जाएगा एट मैक्स चार पेपर आप दे सकते हो। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है किसी का एक पेपर हो, ऐसा भी हो सकता है किसी के दो पेपर हो एक दिन में। एट मैक्सिमम चार पेपर हो सकते हैं। एक स्टूडेंट का एग्जांपल ले लेते हैं, किसी ने लैंग्वेज में दो लैंग्वेज सेलेक्ट करी है, इंग्लिश और हिंदी, और पीसीएम का वो स्टूडेंट है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स दे रहा है वो CUET के अंदर, और एक जनरल टेस्ट दे रहा है। तो उसके टोटल कॉम्बिनेशन, टोटल पेपर्स कितने हो गए? छह पेपर्स हो गए। ऐसा हो सकता है एक दिन में आपका एक पेपर हो, नेक्स्ट डे में आपके तीन पेपर हो, उसके नेक्स्ट दिन में आपके दोबारा फिर दो पेपर हो। तो ये ना वेरी करने वाला है। एक दिन में स्टूडेंट्स यहां पे पूछते हैं एक दिन में क्या सारे पेपर हो जाएंगे? एक दिन में सारे पेपर नहीं होंगे। ये सेम जस्टिफिकेशन यहां पे दिया गया है, देखो इसको पढ़ते हैं एक बार। Students in combined university, CUET की बात कर रहे हैं, students in common university entrance test will get relief this year. This time students will have to give maximum four papers. ये मैक्सिमम लिमिट है, जरूरी नहीं है आपका सबका एग्जाम चार पेपर आपको देने ही देने हैं, ये मैक्सिमम लिमिट है। Students will have to give maximum four papers in a day. Exam will be conducted from 21st May to 31st May in three shifts. इसको और एक्सप्लेन किया है, ये देखो Director General of NTA ने, Director General of NTA doctor Vineet Joshi बोलते हैं कि this time the exam will be held in three shifts in a day. जो पहली शिफ्ट होगी, इसको यार मार्क कर लो, इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, अपने फ्रेंड्स में जरूर वीडियो शेयर करना, ये इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ते हैं। फर्स्ट शिफ्ट आपके तीन शिफ्ट होने वाली है इन टोटल। जो फर्स्ट शिफ्ट होगी उसके अंदर थ्री आवर्स की वो शिफ्ट होने वाली है। अब आपको पता है 45 मिनट्स का आपका पेपर होता है नॉर्मली, लैंग्वेज की बात करें, डोमेन की बात करें, जनरल टेस्ट का पेपर थोड़ा सा लंबा होगा, बट रिमेनिंग पेपर्स की अगर हम बात करें तो 45 मिनट्स या 60 मिनट्स का होने वाला है। तो जो फर्स्ट शिफ्ट होगी वो थ्री आवर्स की होगी, सेकंड शिफ्ट दो घंटे की होगी और Third शिफ्ट आपकी होने वाली है एक घंटे की। ये तीन शिफ्ट इन अ डे की बात कर रहे हैं और इन तीन शिफ्ट के अंदर अगर आपको अकोमोडेट किया जा रहा है तो एट मैक्सिमम आपको चार पेपर देने पड़ सकते हैं, उससे ज्यादा पेपर आपको देने नहीं पड़ेंगे। अब एक स्टूडेंट है वो बोलता है सर मैंने one language one domain one general test दिया है, तो ऐसा हो सकता है कि आपका एक दिन में पूरा का पूरा CUET खत्म हो जाए। एक स्टूडेंट है वो बोलता है सर मैंने वन लैंग्वेज कॉमर्स के मैंने अकाउंटेंसी बीएसटी इकोनॉमिक्स एंटरप्रेन्योरशिप लिया है और एक जनरल टेस्ट लिया है। अब इस स्टूडेंट ने पांच पेपर सेलेक्ट करे हैं तो हो सकता है उसके पेपर तीन दिन तक खींचे, हो सकता है उसके पेपर दो दिन में खत्म हो जाए, एक दिन एट मैक्सिमम चार पेपर, एक दिन में एक पेपर। ऐसा हो सकता है एक दिन में तीन पेपर, एक दिन में दो पेपर।
एट मैक्सिमम चार पेपर आपको देखने को मिलेंगे एक दिन के अंदर, which is a good thing. आपको ऊपर ज्यादा प्रेशर नहीं बिल्ड किया जा रहा, आपके पास प्रिपरेशन का और टाइम मिलेगा। अगर मान लो आज आपने तीन पेपर दिए तो माइंड थोड़ा रिलैक्स करके कल एक नई जर्नी, एक नई शुरुआत करके आप दो पेपर और दे के आओगे, उनको फोड़ के आओगे। आपका एडमिट कार्ड कुछ इस प्रकार से है कि आपका एक दिन में सारे पेपर ना हो, बहुत बर्डन, बहुत प्रेशर हो जाता है। आपके टुकड़ों टुकड़ों में यार पेपर हुए, मतलब एक दिन में एक पेपर हो तो बहुत बेटर है। जितने लंबे आपके पेपर खींचेंगे ना, उतना आपका स्ट्रेस कम होगा, उतना आपको प्रिपरेशन का टाइम ज्यादा मिलने वाला है और उतना ज्यादा आप कॉन्सेंट्रेट कर पाओगे एक पर्टिकुलर डोमेन या एक पर्टिकुलर लैंग्वेज के ऊपर। तो centre will be allocated according to the city of his or her choice. आपने दो प्रेफरेंसेस दे रखी हैं CUET के ऑलरेडी एप्लीकेशन फॉर्म में, उसके हिसाब से आपको फोर्टीन मई को, फोर्टीन मई को पता लग जाएगा आपको कि यार आपका सिटी होने कौन से वाली है, कौन सी सिटी में आपका CUET का एग्जाम होगा। अप्रॉक्सीमेटली यार 15 लाख से ज्यादा एप्लीकेशन आए हैं इस बार। आपको तैयारी अपनी इंटैक्ट रखनी है, अपने फ्रेंड्स में जरूर ये शेयर करना अपडेट। ये बहुत बड़ा रिलीफ है, बहुत बड़ी गुड न्यूज है हर एक CUET एस्पिरेंट के लिए। टेंशन मत लो, सारे पेपर हो सकता है एक दिन में हो, अगर आपने चार डोमेन्स या चार से कम आप पेपर दे रहे हो CUET के अंदर, बट मैक्सिमम चार होंगे। अगर आप छह सात पेपर, दस पेपर कोई भर के आया है CUET के अंदर, लैंग्वेज दे रहा है, डोमेन दे रहा है, जनरल टेस्ट दे रहा है, तो उसके सारे पेपर एक दिन नहीं होने वाले, which is a very good very positive thing. ठीक है जी, जो भी रिमेनिंग डाउट्स है कमेंट करके बताना, और ऐसी कोई लेटेस्ट अपडेट आती है सबसे पहले इस चैनल पे आपको मिलने वाली है। चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी मिलते हैं।